हेई गाईज वाट्साइब विडियो और आज मैंने विन लेटर 8.0 के अंदर एक फिल्कुल लेटेस टाइटल ट्राइटल ट्राइग किया जिसका नाम है ड्रेगन बॉल्जी स्पार्किंग जीरो जो कि यहार काफी जदे ट्रेंडिंग बे चल रहा है इस वक्त और 8.0 के अं यहां पर मिल रहे हैं वीडियो ने माला है काफी जाने एक्सेल वीडियो को देखना आप लोग सुरु से लेकर एंट तक एंड यह चालन परना तो सब्सक्राइब भी कर लेना सब्सक्राइब लेट वीडियो और गाईज यह हमारा विन लेटर गलिप्सी 7.1.3 और यहां प सब्सक्राइब लेटर वीडियो मेरी पांसो बारा रखी है उसके बाद जितनी भी चीज़े एस इस रखी हुई है सिर्फ एडवांस सेटिंग्स में मेरे पफॉर्मेंस मोड से लेक्के हुए और एसेंचल में स्टार्ट अप रखा हुए और यह सारे और रखे हुए उसके यहां पर ना पर यहां पर आपका इस्टार्ट हो रहा था और यहाँ पर पफॉर्मेंस काफी अच्छी मिल रही है विन लेटर 8.0 से कहीं ज्यादा क्योंकि 8.0 के अंदर भी मैंने इसे टेस्ट किया और भाई बहुत ही ज्यादा लाग हो रहा था बट यहां पर यहां पर यहां पर मेरे को काफी ज्यादा अच्छे फ्रेम रेट्स देखने को मिल रहे हैं आप देख सकते हो 45 प्लस fps मिल रहे हैं पूरी तरह से प्लेबल है अभी इस कट सीन के जाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा अभी प्लेगर केस में तो देख सकते हो कट सीन हट चुका है और अच्छे फ्रेम रेट्स देगी तो अभी आप देख सकते हो फ्रेम रहे हैं तो अभी मैं आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है यह आपको ऑप्शन पर ही देखने को मिल जाएगा तो यहां पर जो मैं सेटिंग्स अप्लाइब कर रहा हूं वो लोएस पॉसिबल रख रह कर देना क्योंकि यारो सच में बहुत ही ज्यादा अनॉइंग होता है हर गेम में मेरको तो परसनली पसंद नहीं है जो फ्रेम बहुत ही ज्यादा ड्रॉप होते हैं उसकी वज़े से तो आप उसको और बाकी सब कुछ आपका लो रहेगा तो इससे आपको काफी अच्छी प द्रॉप हो जाएं तो मैंने इसको पूरा खेला मनलब थोड़ी देर आगे तक खेला बड़ एक चीज और आगे जादा देर तक खेलने से फोन हीट होता तो उससे भी फ्रेम रेट्स ड्रॉप होते हैं तो वह चीज भी आप दिमाग में रखना अभी आपर क्या करते हैं कि इसको हटाते हैं और आपको आगे वाला मैं गेम प्ले दिखाता हूं कि आगे मुझे कितने fps मिले जब मैं आगे जाके गेम में लगा रहा तो यहां पर आप दिख सकते हैं गेम में आगे जाके यह वाला fight scene आता है जहां पर मेरे को frame rates काफी जादा drop देखने को मिले तो यार इन लेटर में बिल्कुल प्लेबल नहीं था गाइस आइस स्वेर बहुत ही ज्यादा कम उसमें fps थे तो यहां पर काफी ज्यादा प्लेबल एक्सपिरेंस फिर भी और अगर आप control के थू खेलोगे तो और भी ज्यादा अच्छे experience मिलेगा controller से थोड़ा कम lag feel होता है बाकी य आराउं 30 मिनिट्स तक मैंने इसे खेला और जो दूसरा रीजन है गाइस वह यह है कि यहां पर आगे जाके ज्यादा चीजें लोड होती है ज्यादा चीजें यहां पर दिखाई दे रही तो उस वजह से यहां पर फ्रेम सोड़े ड्रॉप होते हैं तो यहां पर दोनों ही सीजन है और आप इसे ट्लिस ट्राइब कर सकते हो इतना लेटर्स टाइटल आपको खेलने को मिल रहा है और आपके पास एट जैन वन होगा तो ज्यादा बैटर रहेगा और भी अच्छी पोफॉमस्स मिलेगी बाकी ट्रिपल लेता है और 800 सीरिस का कोई स्नैपड्रागन ड बाई बाई हो